हेलो बच्चों, welcome to the next video. तो इस वीडियो में हम लोग लास्ट सेक्शन कवर करेंगे, that is the matrix matching. तो मैट्रिक्स मैचिंग के अंदर हमको पता है कि देखो तीन नंबर सही करने में मिलेंगे, माइनस वन मिलेगा। यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है कि आपके पार्शियल क्वेश्चंस आएंगे, नीचे आपको हमेशा ऑप्शंस दिए हुए हैं कि आपको कौन से से कौन सा मैच करना है। फर्स्ट मैच में आपको, फर्स्ट कॉलम में आपको चार ऑप्शंस दिखेंगे यहाँ पे, और यहाँ पर पांच है, आपको वन बाय वन मैच करना है। तो उसमें आप है ना बस एक दो पार्ट भी करोगे तो भी आपका हो जाएगा क्वेश्चन। जैसे कि इसमें देखते हैं, सारे के सारे मैट्रिक्स मैचिंग काफी इजी आए थे, और ये मैट्रिक्स मैचिंग तो क्वेश्चन भी मैट्रिक्स का ही है, ठीक है। Again easy to moderate level का क्वेश्चन है, करते तो अभी एक दो मिनट में हो जाता है इस क्वेश्चन को। तो इसमें क्या बोल रहा है कि यार अल्फा बीटा रूट है इसके x square plus x minus one के, तो यहां पर बच्चों अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू आ गई minus one, sum of roots. अब मैंने यही क्यों निकाली है बताता हूं अभी आपको, क्योंकि alpha plus beta plus one की वैल्यू जीरो है और टी है वन अल्फा बीटा, तो ये तीन एलिमेंट ही है टी के अंदर। वो क्या बोल रहा है कि sum of these elements is zero, तो यार फर्स्ट रो के एलिमेंट जीरो आएंगे, सारे कॉलम एलिमेंट्स, सॉरी ये तो नेक्स्ट पार्ट में बोल गया मैं सीधा, आर वन मतलब ये रो डिफाइन करी है और ये कॉलम्स डिफाइन करें वन टू थ्री और कुछ नहीं, मतलब बेसिकली एलिमेंट्स हैं A one one, A two, A one two, A one three इस तरीके से। और मैट्रिक्स के बारे में और कुछ इतना बस इन्फॉर्मेशन दी है हमको। फर्स्ट पार्ट बोल रहा है कि हम एलिमेंट्स जो है वो टी से लेंगे such that sum of all the rows and sum of all the column zero होना चाहिए। हर रो के एलिमेंट का सम जीरो, हर रो के कॉलम कॉलम्स का एलिमेंट का सम जीरो। वो तभी पॉसिबल है जब एलिमेंट्स ऑफ वन अल्फा बीटा, तो ही तो सम जीरो आएगा, क्योंकि हमें ये तीन एलिमेंट लेने हैं और इनका सम जीरो है, तो आपको तीनों लेने पड़ेंगे। तो सारे एलिमेंट्स वन अल्फा बीटा होने चाहिए और सारे आ, सारे रो के एलिमेंट्स वन अल्फा बीटा होने चाहिए, सारे कॉलम के एलिमेंट्स भी वन अल्फा बीटा होने चाहिए। तो पहले में अपने पास तीन ऑप्शन है फर्स्ट रो को फिल करने के लिए। मैं रो वाइज फिल कर रहा हूँ, आगे आप चेक कर सकते हैं, कॉलम में भी सेम तरीका है। यहाँ पर वन अल्फा बीटा डाल दो और इनको तीन को कैसे भी अरेंज कर लो, आपकी मर्जी है। चाहे तो वन को पहले रख दो, फिर अल्फा पहले रख दो, बीटा पहले रख लो, उससे फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसके अंदर आप टोटल तीन अरेंजमेंट कर सकते हो, क्योंकि अगर आपने पहले को तीन तरीके से रख दिया तो बाकी फिक्स हो जाएंगे। समझ में आ रही है मेरी बात? तो यहां पर अपने को तीन ऑप्शंस मिल गए इनको अरेंज करने के। नेक्स्ट नेक्स्ट रो में आप सॉरी थ्री फैक्टोरियल ऑप्शंस मिल गए इनको अरेंज करने के। नेक्स्ट रो में जैसे आपने मान लो ये ये, ये केस लिया वन अल्फा बीटा, तो वन फिक्स हो गया यहाँ पे। अब अगर यहाँ पर वन फिक्स है तो नीचे वन तो नहीं आएगा, यहाँ पे अल्फा या बीटा आएगा। लेट से अल्फा आ गया, तो अगर ये अल्फा है तो ये बीटा हो गया। अच्छा, अगर ये अल्फा फिक्स कर दिया आपने, ठीक है, यहाँ पे अल्फा का ऑप्शन था या बीटा का ऑप्शन था, तो इसको भरने के दो तरीके हैं। अगर आपने ये अल्फा रखा तो यहाँ पर अल्फा नहीं आएगा, ठीक है, यहाँ पर या तो बीटा आएगा या वन आएगा। अब अल्फा यहाँ आ गया, यहाँ बीटा नहीं आ सकता, तो यहाँ पर वन को आना पड़ेगा, यहाँ बीटा आना पड़ेगा, सारे एक्चुअली फिक्स हो जाते हैं इससे। ये अल्फा बीटा तो यहाँ वन आएगा, बीटा अल्फा यहाँ पे वन अल्फा जाएगा, तो बेसिकली उससे सारे फिक्स हो गए। तो बस ये दो ही तरीके थे इस एलिमेंट को चूज करने के। तो ये थ्री फैक्टोरियल इंटू टू हो जाएगा, इसके बारह तरीके हैं। तो पहले के केसेस हैं ट्वेल्व, तो पी का पी का आना चाहिए ट्वेल्व, दैट इज टू। तो इन दोनों में से ही कोई सही है। तो देखो क्यू में भी फोर फोर है, आर में वन थ्री है, एस में फाइव फाइव है, तो हमको आर ही चेक करना था, ठीक है। तो आर केस क्या है, एम एक मैट्रिक्स है, बी स्क्यू सिमेट्रिक। अगर ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, <coughs> तो इसने कहा कि matrix into X Y Z, M matrix हमने लिखी, उसका मल्टीप्लिकेशन एक्स वाई जेड से किया तो हमें मिला A one two zero minus A two three, ठीक है। तो इसके कितने सॉल्यूशंस पॉसिबल हैं? बड़ा सिंपल क्वेश्चन है ये तो, क्योंकि यार अगर ये स्क्यू सिमेट्रिक है, डिटर्मिनेंट क्या हो गया, जीरो हो गया इसका, तो हमें यहाँ पर डेल्टा जीरो मिल गया। अब आप डेल्टा वन, डेल्टा टू और डेल्टा थ्री चेक करोगे, ये सारी वैल्यूज जीरो आ रही हैं, तो there are infinite solution of this case, इसका आ जाएगा थ्री, तो मतलब कि सी ऑप्शन हो जाएगा इस क्वेश्चन का answer. Moving on to the next part, let the straight line y equal to two x touch the center zero comma alpha, ठीक है। तो काफी actually this is one of the easiest question, क्योंकि अब ये क्वेश्चन दिखने में बहुत मुश्किल लग रहा है क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा सिचुएशन, बहुत ज्यादा इक्वेशंस है, डेटा काफी है और कैलकुलेशन भी आ रही है अगर आप करेंगे तो, लेकिन अगर आप इसको तरीके से सॉल्व करेंगे, ट्रिक लगाएंगे तो काफी इजी क्वेश्चन है। सो कोनिक सेक्शन का question and it was very easy, easy question. चलिए क्या कह रहा है वो क्वेश्चन के अंदर कि एक सर्कल है, इसका centre zero comma alpha and radius R है, ठीक है। अच्छा अल्फा इसने पॉजिटिव दिया है, मींस ऊपर रहेगा ये zero comma alpha radius R. Y equal to two x एक टेंजेंट है इसकी, और इसने ए वन पॉइंट पे टच किया, और अगर डायमेट्रिकली ऑपोजिट पॉइंट देखोगे तो वो बी वन है।
क्या बोल रहा है? Alpha plus r is, alpha plus r is five plus root five, ठीक है, इसको यूज करेंगे हम। अच्छा टेंजेंट है तो टेंजेंट का परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर जो आएगा वो रेडियस की इक्वल आएगा। तो इक्वेशन है टू एक्स माइनस वाई। चलिए पुट करते हैं इसके अंदर, two x coordinate zero minus y, y की जगह alpha upon root five modulus is equals to r. तो यहाँ पे बच्चों आ गया माइनस अल्फा का मॉड रूट फाइव आर। अब इसने दिया हुआ है अल्फा पॉजिटिव है, आर पॉजिटिव भी होता है तो प्लस ले लो, कोई टेंशन ही नहीं है। Alpha equal to root five r, ये यहाँ पुट कर दो तो root five r plus r, तो यहाँ से आर निकल जाएगा रूट फाइव, अल्फा आ जाएगा फाइव, तो अल्फा फाइव हो गया, फाइव मतलब ये फोर हो गया, और आर हो गया रूट फाइव तो ये टू हो गया। फोर टू चेक कर लो, P Q four two four two four two four two, या तो फर्स्ट है या फिर सी है, ठीक है। आर वन है, आर फाइव है, S three S three, S check करने का पॉइंट नहीं है, बस खाली आर चेक कर लो। आर क्या बोल रहा है? ए वन, ए वन कौन सा पॉइंट है? A one point of tangent है। तो यार ये पॉइंट सर्कल पे भी है, टेंजेंट पे भी है, आप सॉल्व कर सकते हो, लेकिन ऑप्शन चेक करो ना, चेक करो कौन सा पॉइंट लाई कर रहा है y equal to two x पे। क्या ये चेक कर सकते, ये लाई कर रहा है क्या? नेगेटिव पॉजिटिव कैसे पॉसिबल है, दोनों ही लाई नहीं कर रहे। ये रहा पॉइंट मिल गया, आर इज फाइव, आपका आंसर आ गया सी। ठीक है बच्चों, इजी क्वेश्चन। देखा आपने कितना आप इसको आराम से सॉल्व कर सकते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question, gamma belongs to R be such the lines L1 and L2 intersect, let R1 be the point of intersection of L1 and L2. तो इसको सॉल्व करने के हमें पता है काफी तरीके हैं, लेकिन मैं यहाँ पर पॉइंट अज्यूम करके सॉल्व करने वाला हूँ और उससे वहां से गामा की वैल्यू आ जाएगी। उसका फायदा क्या है, क्योंकि क्वेश्चन में आगे आपको आर भी चाहिए, ओ आर इक्वल्स पूछा है, गामा इक्वल है, सिर्फ गामा पे क्वेश्चन खत्म नहीं हो रहा। ठीक है, तो मान लेते हैं ये अल्फा है और this is equals to beta, तो x कितना आ जाएगा, alpha minus eleven, y will be two alpha minus twenty one, z will be three alpha minus twenty nine, and यहां से x कितना आ जाएगा, three beta minus sixteen, and y will be two beta minus eleven, gamma and z will be, z कितना आ जाएगा यहां से, Z will be beta gamma minus four, ठीक है। ये सारी वैल्यू सेम है, तो यहाँ से बच्चों अल्फा कितना आ जाएगा, alpha can be written as three beta, इन दोनों को इक्वेट किया मैंने तो इलेवन इसमें ऐड हो जाएगा थ्री बीटा माइनस फाइव, ठीक है, ये दोनों भी सेम है। So two into three beta minus five minus twenty one equal to two beta minus eleven. चलो बीटा निकाल लेते हैं। Six beta minus ten minus twenty one minus thirty one is two beta minus eleven, four beta is twenty, beta is five, alpha three beta minus five था, fifteen minus five alpha is ten. Alpha आ गया, बीटा आ गया, तो यहाँ से गामा निकल जाएगा। हमें पता है कि z कितना है, z is three alpha minus twenty nine, thirty minus twenty nine one आ गया, और इसकी वैल्यू भी वन होगी, तो beta, beta is five, five gamma minus four is one, five gamma is five, gamma is one. तो गामा की वैल्यू वन आ गई, मतलब थर्ड ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा है इसको। O R one, R one के coordinates, point of intersection R one है, यहाँ से आप आर वन के कोऑर्डिनेट्स भी निकाल लो। तो आर वन के कोऑर्डिनेट्स के लिए वैल्यूज पुट करनी पड़ेगी अल्फा और बीटा की। तो अल्फा है ten, ten minus eleven minus one, twenty minus twenty one minus one one. तो ओ आर के कोऑर्डिनेट्स आ गए minus I minus J minus K, तो इसका आ गया वन, थ्री एंड वन, ठीक है। तो ऐसे मेरे को दो ऑप्शन दिख रहे हैं एक्चुअली में, हाँ ए और सी, इनमें से आंसर है। तो देखो क्यू तो यहाँ पे भी फोर है, एस निकालना है, एस कितना है फाइव या फिर एस है टू। तो a possible value of O R, O R vector ये रहा, एन, एन वेक्टर यहां से मिल जाएगा आपको। देखो अब देखो हमें पता है इन दोनों में आंसर है, मतलब इसकी वैल्यू फोर है। तो बेसिकली आप चाहे तो आप निकाल भी सकते हो दोनों क्रॉस प्रोडक्ट, वरना आप ऑप्शन से देखते हैं उसमें आप, उसने आपको आंसर दिया हुआ है इसका वैल्यू ये रहा, तो एन वेक्टर ये रहा, आप इनको मल्टीप्लाई करोगे आपको टू बाई रूट थ्री मिल जाएगा, ठीक है। आप इनका अगर डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो यहाँ पे dot product will be under root two by three, तो इसका भी आ जाएगा बच्चों ऑप्शन सी। अगेन वेक्टर्स का क्वेश्चन था, काफी थ्री डी का क्वेश्चन है, काफी इजी, इजी लेवल का ही था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, this was the last question of the integer type questions. इसमें क्या दिया हुआ है, एफ आर से आर, जी आर से आर, बी फंक्शंस डिफाइंड बाय कुछ कुछ एफ एक्स दिया है, कुछ कुछ जी एक्स दिया हुआ है, ठीक है। तो इनकी इंडिविजुअल स्टडी कर लेंगे, बट पहले क्वेश्चन देख लें। एच एक्स दिया है, ये A B C D, A B C D varies कर रहे हैं, वेरी कर रहे हैं। जैसे पहला ऑप्शन देखता हूं मैं, A zero C zero D zero, तो एच एक्स क्या मिल गया, H X is A zero C zero D zero, मतलब कि जी एक्स plus g one by two minus x. तो बच्चों अगर इसके अलावा कोई जी की वैल्यू है तो ये तो जीरो ही आएगा। हाँ, अगर जीरो से वन बाई टू है तो देखो <clears throat> आप चाहे तो x को जीरो से वन, वन बाई टू रखो या one by two minus x, ये भी जीरो से वन बाई टू ही लाया कर रहा है। अच्छी बात तो ये है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब आपने जी एक्स लिया one minus two x plus g one by two minus x, तो इसको चेक करेंगे one minus two one by two minus x, ये हो जाएगा one minus two x, one minus two into one by two cancel हो गया, one minus one plus two x cancel, ये तो वन आ गया। तो मतलब कि जब x जीरो से लेके वन बाई टू है आपको वन मिलेगा, बाकी हर जगह आपको जीरो मिलेगा। इसकी रेंज हो गई जीरो, जीरो और वन, बस दो ही वैल्यूज, ठीक है। वन वन नहीं है, ऑन टू नहीं है, डिफरेंशिएबल नहीं है, रेंज जीरो से वन नहीं है, और कोई ऑप्शन सेटिस्फाई नहीं कर रहा, इसका बस एक ही सेटिस्फाई कर रहा है, वो है फाइव, ठीक है। इस तरीके से अब देखो फाइव वाले दो ऑप्शन दिख रहे हैं मुझे, बी और सी। यहाँ पर हम क्यू चेक कर सकते हैं टू थ्री, आर चेक कर सकते हैं फोर टू और एस चेक कर सकते हैं थ्री फोर। तो अगर आप देखोगे एस बड़ा आसान है, A zero B zero C zero D की वैल्यू वन, जी की हमने ऑलरेडी थोड़ा सा, अ, निकाल ली नॉलेज, तो हम डी की हेल्प कर सकते हैं, जी, जी एक्स के बारे में और इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। डी वन रखा मतलब एच एक्स क्या बन गया, जी एक्स बन गया। तो जी एक्स तो हमें पता है, अगर आप ऐसा ग्राफ भी ड्रॉ करोगे तो जीरो से वन बाई टू में one minus two x, zero पे वैल्यू वन, ठीक है, जीरो पे वैल्यू वन है और, अ, वन बाई टू पे वैल्यू जीरो है, तो जीरो से वन बाई टू ग्राफ ये रहा, वन से लेके जीरो डिक्रीजिंग, उसके बाद जीरो, उससे पहले जीरो। तो अगर आप देखेंगे इसकी वैल्यू तो इसका रेंज मिल जाएगी जीरो से वन, वन वन ये भी नहीं है, ऑन टू ये भी नहीं है, डिफरेंशिएबल ये नहीं है, तो इसका आ जाएगा फोर, ठीक है। एक तरीका तो ये है, वरना आप चाहे तो एफ एक्स और जी एक्स की और इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो। ये वाला क्वेश्चन हमने पचासों बार किया है, एक्स पॉजिटिव एक्स नेगेटिव लेके आप डिफरेंशिएबिलिटी चेक कर सकते हो, इजीली डिफरेंशिएबल हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर हमने इन्फॉर्मेशन निकाली, इसका आंसर भी कितना आ गया बच्चों, C. Again this was a very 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 easy question. So I hope आपको सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। एंड बच्चों मेक श्योर कि आप लोग एक बार इनको फिर से प्रैक्टिस कर लेना, देख लेना, एंड अपने मार्क्स मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताओ। Thank you.